नमस्कार, मैं श्वेतर स्वास्वाव, स्वागत है आपका मेरे चनल ओनलाइन कथर में अगर आपने मेरे चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो खृपव से सब्सक्राइब करो आज के इस वीडियो में हम लो सिखेंगे तीन ताल में अठगुन लैक की लैकारी को पढ़न के द्वारा दिखाना सबसे पहले मैं आपको सिखाऊंगी काउंटिंग के माध्यम से तीन ताल की अठगुन की लैकारी को कैसे पढ़े आपको पता है कि धीन दार में एक से सोला तक की मात्राएं होती हैं और जब हम अट्गून की लेकारी को पढ़ेंगे तो सोला को दो भागों में बाट कर उसे दो मात्राओं पे पढ़ने की कोशिश करेंगे यानि एक मात्रा पे एक से आठ तंक की संख्या बोली जाएगे फिर दूसरी मात्रा पे नौ से सोला तक की संख्या बोली जाएगे तब यहां काउंटिंग के माध्यम से परहंत में आएगा जो की पूरे तीन ताल के एक आवरताओं में आठ बार यह पढ़ा जाएगा पर हां तीन तांकी लाइकारी को अठगुन में पढ़ने के लिए एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपका जो थाह लाय हो जो आप थाह लाय पहले बेस उठाएंगे वो काफी नीचे से उठाएंगे क्योंकि हमें एक मात्रा में आठ की मात्रा बोलनी परती है जिस वज़ा से सासों में थोड़ी सी प्रोग्रम होती है चलिए देखते हैं तेरा चादा पंदा सोल एक दो तीचा पांचे साथा नौदा सिगार बादा तेरा चादा पंदा सोल एक दो तीचा पांचे साथा नौदा सिगार बादा तेरा चादा पंदा सोल एक दो तीचा पांचे साथा नौदा सिगार बादा तेरा चादा पंदा सोल एक दो तीचा तो जैसा कि आप जानते हैं कि मात्राओं का जो बोल है यानि एक विभाग में चार मात्राओं होती है और दूसरे विभाग में चार मात्राओं होती है उनको एक सांथ बोलनी है फिर नवी से सोलवी मात्रा तक जो मात्राओं आएंगी उनको एक सांथ बोलना है यानि एक finger पे, एक मात्रा पे, एक ताली पे हमें बोलना है धादिन दिन्दा, धादिन दिन्दा and second तुरत हमें बोलना है धादिन दिन्दा, तादिन दिन्दा यानि एक आवर्तन में हमें पूरे पूरे आठ बार तीन ताल को पढ़ना होगा जिससे वो अठ्वुन की लएकाली गार बनेगी सीधे से कहें तो एक मात्रा में एक मात्रा काल में एक मात्रा हैं बोली जाए कही जया meer पढ़ी जाए उससे अठ्वुन की लएकाली गलते देगे ध्युए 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 धा तान्यवार